नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, जितने भी साथी यहां पर तैयारी कर रहे हैं RPF SI की, क्योंकि नोटिफिकेशन आ चुका है, तैयारी आप जानते हैं एक लंबे समय के बाद आपकी नोटिफिकेशन देखने को मिली है, तो तैयारी बहुत जोरों शोरों से हो रही होगी। तैयारी और पढ़ाई के साथ साथ कुछ फैक्टर ऐसे होते हैं जो साथियों आपको दिमाग में रखने होते हैं अगर आपको अपना फाइनल सिलेक्शन लेना है तो। जैसे पिछले साल एग्जाम का पैटर्न क्या था, पिछले साल एग्जाम की जो आपका फाइनल सिलेक्शन जिन लोगों का हुआ था उनकी कट ऑफ क्या गई थी। इसके साथ साथ कुछ कंफ्यूजन आप लोगों को हो रही होगी, सर इसमें A B C D E F जो ग्रुप होते हैं इसका क्या मसला होता है, इसका क्या सिस्टम होता है। तो सारी चीजें दोस्तों आज की वीडियो के अंतर्गत हम लोग देखने वाले हैं। मात्र पांच मिनट की वीडियो होगी, सारी चीजें दोस्तों आपको समझाने की कोशिश करेंगे, सिखाने की कोशिश करेंगे। तो साथियों यहां पर आ जाइए, सबसे पहले जो बात करेंगे हम ग्रुप की करेंगे। तो ग्रुप की जब आप बात कर रहे होंगे तो रेलवे आप जानते हैं जोन में चीजों को डिवाइड करता है, रीजन में चीजों को डिवाइड करता है। तो जितने आपके यहां पर जोन है उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग रेलवे ने अपने ग्रुप को डिवाइड किया है छह ग्रुप में, ठीक है। मतलब जितने भी रीजन यहां पर आपको देखने को मिलेंगे A B C D E F जो आपके ग्रुप हैं इस जोन के अकॉर्डिंग आपके डिवाइड किए गए हैं। आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर यहां पर आपको शो कर रहा होगा, ठीक है। अगर हम आगे बढ़ें तो यहां पर सारी कट ऑफ है पिछले साल की, कि पिछले साल जो RPF SI की कट ऑफ गई थी 2018 में वो कितनी गई हुई थी, वो सारी बातें दोस्तों यहां पर हम देखने को पाएंगे, समझने को पाएंगे। अगर हम बात करें तो यहां पर आपके ग्रुप हैं, यहां पर आप देख पा रहे हो मेल और फीमेल। मेल की जितनी भी कैटेगरी होती है, मतलब मेल की अलग यहां पर कट ऑफ दे रखी है और फीमेल की कैटेगरी वाइज कट ऑफ यहां पर अलग है। तो इसका मतलब आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि फीमेल को कितनी तैयारी करनी है और मेल को कितनी तैयारी करनी है। जैसे अनरिजर्व्ड मेल की बात करें तो चौरानबे पॉइंट पांच नौ, लगभग चौरानबे पॉइंट छह, ठीक है, एक सौ बीस में कट ऑफ गई इतनी। अच्छा एक बात और समझ लीजिए, ये जो मार्क्स है ना ये आपके नॉर्मलाइज मार्क्स होते हैं। यहां पर कौन से मार्क्स होते हैं? ये आपके नॉर्मलाइज मार्क्स होते हैं। तो इस बात को आप अपने जहन में बिठा लीजिए, क्योंकि ऐसा नहीं है जिसके चौरानबे पॉइंट छह मार्क्स हैं या चौरानबे पॉइंट पांच नौ जिसके मार्क्स हैं वो रफ स्कोर जो उसका रहा होगा, हो सकता है उसका रफ स्कोर 85 या 90 रहा हो, तो यहां पर नॉर्मलाइज जो स्कोर देखने को मिला हो वो आपका कितना 94.59 देखने को मिला हो। तो मतलब सीधा सीधा ये है जो यहां पर फाइनल सिलेक्शन होता है उसका बेस जो होता है वो नॉर्मलाइज स्कोर होता है, ठीक है।
अनरिजर्व की बात कर रहे हैं तो अनरिजर्व में ओबीसी और अनरिजर्व में बहुत ज्यादा फर्क आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये सारी यहाँ पर गणना, सारी आपकी कट ऑफ यहाँ पर देख रखी है। अगर हम बात करें कि सबसे सर सबसे लो कट ऑफ कहां जाती है, तो आप देख पा रहे होंगे ई, जो आपका ई ग्रुप है, ई ग्रुप है, आप RPF SI में भी देख सकते हैं और कांस्टेबल भी देख सकते हैं। इस ग्रुप में आपकी कम कट ऑफ जाती है। अब कट ऑफ जाने का मतलब ये होता है कि बहुत सारे दोस्तों फैक्टर होते हैं कि कट ऑफ आपकी कहां कहां पे डिपेंड करती है, कट ऑफ आपकी कहां कहां पे डिपेंड करती है। तो हम आपसे बात कर रहे हैं कि आपके एग्जाम में जो आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे, यानी आपका जो एग्जाम होगा, यानी आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा, है ना, उसकी डिफिकल्टी लेवल क्या है, क्वेश्चन के लेवल क्या है, उस हिसाब पे आपकी कट ऑफ एक तो वेरी करती है। दूसरी चीज the number of vacancies, vacancies कितनी है, तो पिछले साल आप देख पा रहे हो कि बहुत सारी आपको वैकेंसीज देखने को मिली थी, लेकिन उस बार, इस बार जितना अंदाजा लगाया गया था उस अंदाजे से बहुत कम आपको देखने को मिल रही है। तो number of vacancies, total number of candidates, यानी कितने लोगों ने उस फॉर्म को भर रखा है, कितने लोग उस फॉर्म को भर रखे हैं और कितने लोग उस एग्जाम को देने गए हैं, तो इस पे भी कट ऑफ आपकी क्या करती है, डिपेंड करती है। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो अंदाजा हम लगा सकते हैं कि प्रीवियस ईयर में इतनी वैकेंसी थी तो इतनी कट ऑफ गई थी, इस बार इतनी वैकेंसी है तो कितनी कट ऑफ जाएगी। सीधे समझिए, जितनी भी वैकेंसी कम होगी कट ऑफ उतनी ज्यादा बढ़ेगी, कट ऑफ उतनी ज्यादा बढ़ेगी। तो मतलब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पिछले साल वैकेंसी ज्यादा थी, इस बार 2018 में वैकेंसी ज्यादा थी, इस बार वैकेंसी कम है, तो इसका मतलब कट ऑफ आपकी हाई जाना है, इसमें कोई भी, कोई भी डाउट नहीं होगा। ठीक है। इसके अलावा रिजर्वेशन सिस्टम आप समझ ही रहे हैं, उसका भी एक फैक्टर रहता है, वो भी डिपेंड करता है कि उस पर भी डिपेंड करता है कि आपकी कट ऑफ कितनी जाएगी। तो इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए साथियों, अगर आप SSG GURUKUL चैनल से जुड़ेंगे, ठीक है, तो यहां पर आपको SSG GURUKUL ऐप पर हमारा RPF si को टारगेटेड करके बेस्ट मेंटरशिप, बेस्ट गाइडेंस के अंदर में आपको RPF si का गरुड़ा बैच दिया जा रहा है, जिसकी कॉस्ट सिर्फ थ्री डबल नाइन है। ठीक है, थ्री डबल नाइन इसकी कॉस्ट है। 10 मार्च से ये बैच हम लोगों का स्टार्ट हो, हो रहा है, तो जल्दी से जल्दी आप अगर इस बैच में इनरोल कराएंगे तो जितने भी चीजें होती हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी बेस्ट कंटेंट आपको आपके एग्जाम के लिए टारगेटेड कंटेंट जो होता है, जो जस्ट आपके एग्जाम में साथियों आता है, उस तरीके का कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाएगा अच्छी फैकल्टी के साथ में, अच्छी गाइडेंस के साथ में। ठीक है, अगर आप एसआई और कांस्टेबल दोनों की तैयारी कर रहे हैं तो यहां पर गरुड़ा कॉम्बो बैच जो है वो आपका आ चुका है। अगर आप मान लो एसआई की भी तैयारी कर रहे हैं और आप उसके कांस्टेबल के लिए भी एलिजिबल हैं और आप एसआई के लिए भी एलिजिबल हैं। तो आप गरुड़ा कॉम्बो बैच लेंगे तो यहां पर आपको इसकी जो कॉस्ट मिलेगी वो फाइव डबल नाइन रुपए देखने को मिलेगी और ये भी क्लास आपकी जो होंगी वो 10 मार्च से साथियों स्टार्ट हो रही हैं। इसके अलावा अगर आप चीजों को और देखना चाहेंगे तो ये हमारा रेलवे का ग्रुप है जिसको आप स्कैन करके टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहां पर जितनी भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन है आपको वहां पर दिखाई जाएंगी, समझाई जाएंगी। आशा करते हैं इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो। अगर आपको सारी चीजें पसंद आई हो, ठीक है, तो एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, छोटा सा लाइक आप कर देंगे तो हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है इससे, है ना। एक छोटा सा लाइक जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अगर कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं और आप जाहिर कर सकते हैं। तो धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।